जय हिंद, गुड मॉर्निंग। प्रश्न मेरे, उत्तर भी मेरे। आज का विषय है Make-in-India. कल Hindustan Aeronautics Limited HAL ने एक ट्वीट करा जिसमें उन्होंने अनाउंस करा कि बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद में 18 से लेकर 21 तक वो सिविल एविएशन के इंडिजिनस प्लेटफॉर्म्स डिस्प्ले करेंगे और सबको इनवाइट करा है उधर आके देखने के लिए। प्लेटफॉर्म्स हैं हिंदुस्तान 228 और एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर। तो मैं हिंदुस्तान 228 उस पर आज फोकस करना चाहता हूं, क्योंकि ये बताया जा रहा है, HAL बता रहे हैं कि Make in India indigenous platform है। तो पहला मेरा प्रश्न कि ये हिंदुस्तान 228 क्या जहाज है? ये हिंदुस्तान 228 Dornier 228 एक जर्मन जहाज था, उसको लेके HAL ने उसको अपग्रेड करा है और उसको नया नाम दिया है हिंदुस्तान 228। HAL ने कॉकपिट अपग्रेड करी है, ग्लास कॉकपिट लगाई है। अभी HAL ने वो जर्मन एयरफ्रेम का डिज़ाइन जो था उसकी कंप्लीट TOT लेके खुद बनाना शुरू कर दिया है। तो अभी ये लाइसेंस प्रोडक्शन नहीं होगी उसकी, पूरी TOT है और जो भी कंपोनेंट्स एयरफ्रेम में जाएंगे वो शायद इंडियन हो और शायद बाहर से भी, पर all rights are with HAL now.
Dornier 228 दो इंजन का जहाज है, twin engine. American company Honeywell का बनाया गया Garret TPE 331-5 engine का नाम है।
तो ये Garret TPE turboprop engine 331-5 ये एक बड़ा साधारण सा टर्बोप्रॉप इंजन है। 1959 में इसको डिज़ाइन करा था और 1963 में ये जहाज़ पर फिट करके इसको यूज़ करना शुरू हुआ। बड़े इसके वेरिएंट्स अभी बना लिए हैं। अभी जो अमेरिकन कंपनी इसको बनाती है हनीवेल करके, हनीवेल ने काफ़ी वेरिएंट्स इसके बनाए हैं और ये -5 वेरिएंट जो डॉर्नियर 228 पर और अभी Hindustan 228 पर लगाया गया है। इसका हॉर्स पावर तकरीबन 940 शाफ्ट हॉर्स पावर है। तो बेसिकली ये 1950s technology का इंजन है। सिंगल शाफ्ट बेसिक टर्बोजेट से ये टर्बोप्रॉप इंजन बनाया हुआ है। तो इसकी because of the simplicity of the design, this engine continues to be very popular. It is reliable and it is easy to maintain. So it is very popular amongst small commuter airliners. अगर Garret 331-5 1959 में डिज़ाइन हुआ था, तो how come HAL is still license producing it? इतना पुराना डिज़ाइन, इतने डिकेड्स गुजर गए, HAL अभी तक 1959 का बने हुए इंजन का डिज़ाइन वैसा खुद नहीं बना सका। HAL अभी भी ये इंजन अंडर लाइसेंस बना रहा है। अगर कोशिश करी होती अगर HAL ने, तो I am sure वो बना सकता था। बड़ा सिंपल सिंगल शाफ्ट टर्बोजेट से ये बना हुआ टर्बोप्रॉप इंजन है, लेकिन कोशिश करी नहीं, शायद डिमांड नहीं थी। कुछ भी आप वो एक्चुअल कारण तो मैं जानता नहीं, पर नहीं बना सका। इतने पुराने इंजन की HAL technology क्यों नहीं ट्रांसफ़र कर लेता और ख़ुद क्यों नहीं बनाना शुरू कर देता? क्या ज़रूरत है अभी भी इतने पुराने इंजन को हम अंडर लाइसेंस मैन्युफैक्चर करेंगे? बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा, और जैसे मैं पहले कह रहा था कि ये तो जवाब HAL ही दे सकते हैं। मेरे विचार में HAL को इतना पुराना इंजन अंडर लाइसेंस बनाते रहना, तो you are perpetuating your dependence on Honeywell in the US। आप हनीवेल पर ही डिपेंडेंट रहोगे। तो आप कह रहे हो कि ये इंडिजिनस जहाज़ है, पर कैसा एक जहाज़ का सबसे इम्पोर्टेंट कंपोनेंट तो होता है इंजन उसका, तो कैसे ये इंडिजिनस commercial airliner है? एक सवाल जो मेरे मन में आ रहा है कि कौन सी एयरलाइन एक जहाज़ को खरीदेगी जिस जहाज़ का इंजन 1959 में डिज़ाइन हुआ था? आजकल ऐसी कोई एयरलाइन है जो ऐसे जहाज़ को उड़ाना चाहेगी? Once again a good question.
मेरे विचार में ऐसी कोई एयरलाइन नहीं है। HAL market कर रहा है ये और as a civil airliner it's a 19 seater. It theoretically it can be used as a feeder liner, but ये कोई it is not going to be cheap because आप अगर हनीवेल को लाइसेंस फीस दे रहे हो इंजन प्रोडक्शन वगैरह की, तो ये जहाज कॉस्ट वाइज कंपेरेटिव नहीं होने वाला। अल्टीमेटली क्या होता है, ये अभी तक इस जहाज को केवल एयरफोर्स और नेवी ने खरीदा है। HAL एक बार बनाना शुरू कर देगा, वो MOD के थ्रू प्रेशर लगाएगा और एयरफोर्स और नेवी और ऐसे जहाज खरीद लेंगे। तो it is a kind of a racket. You know your only clients are the Air Force and the Navy. In the name of a civil airliner, you are making a ancient, you have taken an ancient airframe and you have put an ancient engine on it. The engine you are not able to manufacture. And yet you claim this is an indigenous civil aircraft. Ordinarily, no aircraft manufacturer will ever manufacture an aircraft unless they have strong interest from airlines for that particular aircraft. ऐसा तो कोई इंटरेस्ट किसी एयरलाइन ने नहीं दिखाया। तो ये सब दिखावा है। आप Make-in-India के नाम पर बाहर का इंजन लेके लाइसेंस, अंडर लाइसेंस आप उसको प्रोड्यूस करोगे। प्रॉफिट किसको होगा? हनीवेल को, क्योंकि उनके इंजन बिकेंगे, मेंटेनेंस में वो आपसे चार्जेस लेंगे। तो I don't see this point. It's a racket. You are projecting it as a Make-in-India, but actually it is nothing. Instead of making a 19-seater feeder liner that no airline to my knowledge has shown interest in, HAL could have done the nation some good service by transfer of technology for manufacture of the Garret 3315 engine and designing a UAV around this engine. Here is a fact. One of the most successful UAVs in the world, the MQ-9B, which is American UAV, which India is buying from the US at great cost, is powered by a Garret engine, a Garret 331-10 engine. So it is the same family of engines. The engine has been modified for high altitude flying and fitted onto the MQ-9B platform. There's no reason why HAL cannot design a UAV around the Garret 331-5 engine. True, the engine would need to be tweaked for a UAV to fly at 30,000 feet like the MQ-9B. But it's something that need not be done immediately. HAL can start the tweaking process and in the meanwhile design a UAV, even with the current Garret 331-5 engine, the UAV would easily be able to loiter for about 20 hours plus, carrying 500 kg at about 20,000 feet. Once the engine is tweaked for high altitude flying, the altitude limitation would go away and it would be able to fly at 30,000 feet. A UAV like the MQ-9B is the need of the hour. Why is HAL spending its energies on building a feeder liner, 19-seater feeder liner that nobody wants, that it is going to ultimately dump on the services? Why not build a MALE UAV around this engine?